तुम्हारे पास लैपटॉप है, फ़ोन है, पैसे हैं, टीवी है, अच्छा खाना है, सोने के लिए अच्छा बेड है, लेकिन तब भी तुम खुश नहीं रहते, क्योंकि तुम्हारे पास हर वो चीज़ है जो एक सुखी कंफर्ट जोन में रहने वाला चीज़ है, जिसके लिए गरीब बच्चा सपने देखता है। तुम्हारे पास हर वो चीज़ है जो वो डिज़ायर करता है। कंफर्टेबल लाइफ, अच्छी ज़िंदगी, अच्छा खाना, अच्छे से फ़ोन देखना, गेम खेलना, पॉर्न देखना, जो भी है। मतलब कि दुनिया की हर एक प्लेजर तुम्हारे पास है, लेकिन अफसोस कि उसको तुमने खुद अर्न नहीं किया है। वो पैसा तुम्हारे मॉम डैड का है, वो लैपटॉप, वो फ़ोन, वो टीवी, वो बेड, वो घर, वो तुम्हारे मॉम डैड का है। इसलिए तुम खुश महसूस नहीं करते, क्योंकि तुम्हें बचपन से ही वो प्रिविलेजेस दी गई हैं जिसको तुमने कभी अर्न किया ही नहीं, जिसके लिए तुमने कभी hard work किया ही नहीं। अगर तुम इन कामों के लिए hard work करते, जैसे कि करना है तो करना ही है, मुझे लैपटॉप चाहिए तो मैं इसके लिए hard work करूँगा, मुझे फ़ोन चाहिए तो मैं इसके लिए hard work करूँगा, मुझे पैसे चाहिए तो मैं इसके लिए hard work करूँगा, तभी जाके तुम्हें hard work का असली मज़ा समझ में आता। लेकिन एक गरीब बच्चा जो है वो हर एक चीज़ के लिए hard work करता है। वो अच्छे स्कूल में जाने के लिए hard work करता है, वो अच्छी नौकरी लेने के लिए hard work करता है, वो अच्छी ज़िंदगी जीने के लिए hard work करता है। इसलिए तुम देखोगे कि मोस्ट ऑफ the time गरीब बच्चे बहुत खुश रहते हैं एंड जो अमीर बच्चे हैं वो क्लूलेस रहते हैं। जो middle class, upper middle class के बच्चे जो हैं वो क्लूलेस रहते हैं कि वो खुश क्यों नहीं है। वो डिप्रेशन में चले जाते हैं, वो लेथार्जिक रहते हैं, वो आराम से लेटे हुए रहते हैं, कंफर्ट जोन में पड़े हुए हैं, उनके पास सब कुछ है, क्या क्या नहीं है उनके पास। स्मार्टफोन है, टीवी देखने के लिए है, हर एक प्लेजर चुटकियों में उनके हाथों में है, लेकिन तभी वो खुश क्यों नहीं है? क्यों नहीं है वो खुश? क्योंकि इसके लिए उन्होंने कभी hard work किया ही नहीं।
अपना जी तोड़ मेहनत करना, पसीना बहा डालना, कुछ कर गुजर जाने की लालसा होना, वो जो मज़ा और वो जो सुकून एक हार्ड डे के बाद आता है, वो एक प्लेजर वाले डे के बाद बिल्कुल नहीं मिल सकता। तुम जब सुबह से लेकर शाम तक, रात तक काम करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, बिना रुके, बिना थके, तो तुम महसूस करोगे कि तुम्हारे पास एनर्जी एकदम नहीं है, लेकिन सेटिस्फैक्ट्री लेवल एकदम हाई है, सुपर हाई। लेकिन जब वही डे तुम पूरे प्लेजर से भरे हुए रहते हैं, एकदम प्लेजर से भरे हुए, कभी यहाँ घूम रहे कभी वहाँ घूम रहे हो, कभी ये देख रहे हो, कभी वो देख रहे हो, डोपामिन एकदम रश होते जा रहा होते जा रहा होते जा रहा होते जा रहा है, लेकिन एंड डे के एंड में तुम्हारे पास भले ही एनर्जी नहीं होगा, लेकिन सेटिस्फैक्ट्री लेवल भी एकदम बिलो बिलो होगा, बिलो एवरेज, बिलो एवरेज क्या, बिलो ज़ीरो होगा, किसी काम का नहीं। हमारे जनरेशन की यही प्रॉब्लम हो गई है। जो जनरेशन अभी 2000 से 2002 में पैदा लिए हैं, जिसे जेन ज़ी कहते हैं, मिलेनियल्स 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 कहते हैं, मिलेनियल्स, इनकी यही तो प्रॉब्लम है कि ये हर चीज़ पाना चाहते हैं। मिलियन डॉलर्स, बिलियन डॉलर्स, एक खूबसूरत मालदार लड़की जिसके साथ मैं शादी करूँगा, एक खूबसूरत घर, बड़ा टीवी, बड़ा फ्रिज, ये सब के सपने देखते हैं। थार थार पे चलेंगे, लेकिन अफसोस वो इसके लिए कभी काम नहीं करना चाहते, वो उसके लिए कभी देग गलाना नहीं चाहते, कभी hard work नहीं करना चाहते। वो hard work से एकदम पीछे रहते हैं। लेकिन मैंने ये the gift, the ultimate gift book पढ़ के ये रियलाइज़ किया, और the subtle art of not giving a fuck ये पढ़ के भी मैंने रियलाइज़ किया कि असली मज़ा, असली खुशी जो है वो एक hard work day में है, ना कि एक कंफर्ट भरे डे में। असली मज़ा प्रॉब्लम्स को सॉल्व करके आता है, ना कि पहले मज़ा लेके प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने बाद में जाना। असली एनर्जी hard work के साथ आता है, ना कि कंफर्ट में बैठ के रिलैक्स करने से आता है। ऐसा कुछ नहीं होता। तो इसीलिए तुम्हारा होमवर्क यही है, हाँ, तुम्हारा होमवर्क यही है कि एक दिन, बस एक दिन एकदम hard work करके देखो किसी भी चीज़ में। तुम अगर स्टूडेंट हो तो पूरा एकदम जी तोड़ मेहनत करके पढ़ो, दिन भर पढ़ो। या फिर अगर तुम कोई एक्सरसाइज में माहिर हो तो एक घंटा आराम से, एक घंटा या फिर एक घंटा एक्सरसाइज करो ज़बरदस्त एकदम मेहनत करके।
या फिर कुछ भी काम करो, पूरा एकदम होश खो दो कि दिन क्या है, रात क्या है, लेकिन उस काम पे एकदम दिमाग एकदम डूब जाओ उसमें। और दिन, डे के आखिर में एनालाइज करना कि तुम्हारा दिन कैसा गया। एंड मुझे पता है कि तुम्हें उसमें काफ़ी काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। भले ही एनर्जी ख़त्म हो जाए, लेकिन बहुत मज़ा आएगा डे के एंड तक। तो इस होमवर्क को ज़रूर करना। और एक बात अपने दिमाग में रख लेना कि एक आदमी जब अपने काम से प्यार करता है, वो काम नहीं करता, वो सिर्फ खेलता है। अगर ये वीडियो पसंद आई तो इसे ज़रूर लाइक करो और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो, क्योंकि ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो तुम्हें ज़िंदगी को खुल के मज़ा देने के लिए सुननी चाहिए, जो कि मैं बताऊंगा।
I don't listen to the haters, man, I treat them like the enemy. Had a couple traitors, man, but now they know the penalty. I tell them, see you later, fam, I do not need this jealousy. I got no time for failure, man, I wanna leave a legacy. I lock in and I'm sold out. Pop up for the whole crowd. I got this, I roll.